सो हेलो एंड welcome दोस्तों, Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो फाइनली दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi C13 5G phone के बारे में। अगर आपके पास Redmi C13 5G phone है, इस फोन में HyperOS update के बारे में हम बात करने वाले हैं। फाइनली अगर आपके पास ये फोन है तो फाइनली आपको फ्री HyperOS का अपडेट मिलने वाला है। यहाँ पर HyperOS का अपडेट मेरे फोन में देखने को मिल जा चुका है, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा HyperOS का कुछ इस तरीके का अपडेट है। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कितने एमबी का है, कितने जीबी का है और क्या क्या चीज इसके अंदर फीचर्स को ऐड किया गया है। और इस इस वीडियो में आप लोग को डिटेल के साथ फुल रिव्यू के साथ बताना। फाइनली दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Redmi के C13 5G phone के बारे में। तो फाइनली आप लोग वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले दोस्तों हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो चलते हैं स्क्रीन पर और आप लोग को चलकर बता देते हैं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिलेगा। दोस्तों अगर आपके पास Redmi C13 5G phone है, इस फोन में आपको HyperOS update के बारे में हम बात करने वाले हैं। अगर आपको HyperOS का अपडेट मिल गया तो बिल्कुल सही है। अगर आपको अभी तक नहीं मिला तो फाइनली आप लोग को कैसे लेना है एंड कैसे आपके फोन में मिलेगा, तो सब कुछ मैं इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूं। तो यहां पर आप लोग देख सकते हो मेरे फोन में HyperOS लिखा गया है। इसका वर्जन है 1.0.2.0 का यहाँ पर मिल जाता है। चार चार जीबी तीन सौ एमबी का यहाँ पर अपडेट देखने को मिल जाता है, जो कि यहाँ पर लगभग साढ़े चार जीबी का अपडेट है, यहाँ पर आपको शो कर रहा होगा। एंड इसके नीचे आपको मिल जाता है अपडेट एप्स, यहाँ पर आपको लेटेस्ट यहाँ पर अपडेट मिल जाता है। इसके साइड में आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है HyperOS चार जीबी का यहाँ पर सिस्टम अपडेट, जो कि यहाँ पर मिल जाते हैं। अभी जो अपडेट है इसके अंदर फीचर्स होगा तो मेंशन नहीं किया गया है एंड क्या क्या चीज इसके अंदर इंप्रूव किया गया है, क्या क्या चीज इसके अंदर फिक्स किया गया है और क्या क्या नया फीचर्स इसके अंदर ऐड किया गया है, मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर पूरे डिटेल के साथ Redmi C13 5G phone में। तो, तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग बने रहिएगा एंड तक वीडियो में। यहाँ पर आपको क्या करते हैं, चलते हैं पहले हम दिखाते हैं एक नए फीचर्स के साथ जो कि आपको देखने में इंटरेस्टिंग लगेगा। यहाँ पर आपको सेटिंग के अंदर आ जा रहा है और यहाँ पर आपको दिखा देता हूं, पहले आपके फोन में मिलेगा अपडेट करने का तरीका बताता हूं, पहले आपको अपडेट करके दिखाता हूं, जो कि यहां पर आपको अबाउट फोन मिलेगा। आपके फोन में जैसे क्लिक करोगे अबाउट फोन पे, उसके बाद दोस्तों आपके फोन में मिल जाएगा HyperOS। मेरे फोन में पहले से अपडेट है। आपके फोन में MIUI 14 शो कर रहा होगा, तो आपको MIUI 14 पे जैसे क्लिक करोगे तो आपको HyperOS update अगर आया होगा तो शो कर देगा। अगर भाई आपके फोन में अभी तक नहीं आया होगा तो आप लोग को वेट करना है, या आप लोग कस्टमर केयर से बात करके पूछ सकते हो कि हमारे फोन में कब तक अपडेट आ सकता है, तो इसके बारे में भी आप लोग को बता दूंगा। फाइनली यहां पर जैसे क्लिक करोगे इस तरीके से आपको अपडेट सर्च करेगा। अब सर्च करने के बाद अगर आपके फोन में HyperOS का अपडेट आया होगा तो आपको यहां पर शो कर देगा। तो इस तरीके से आपको ट्राई कर लेना है। एंड मेरे फोन में देख सकते हो Android 14 यहाँ पर शो कर रहा होगा। Android 14 इस तरीके से मिल जाता है आपको। यहाँ पर Android 14 बेटर तरीके के यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, चूंकि आपके फोन में Android 13 रन कर रहा होगा तो ये चीज आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों यहां पर हम बात करते हैं नए फीचर्स के बारे में, जो कि नए नए फीचर्स क्या ऐड किए गए हैं। तो पहला नंबर दोस्तों यहां पर आपको दिखा देता हूं, जो कि यहाँ पर लॉक स्क्रीन पे क्लिक करते हैं एंड नीचे आपको मिल जाता है लॉक स्टाइल, उसके ऊपर आपको मिल जाता है लॉक स्टाइल का ऑप्शन। जैसे आप क्लिक करोगे इस पर आपको लॉक स्टाइल कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि आप अपने लॉक स्टाइल को आईफोन की तरह कस्टमाइज कर सकते हो। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, देख सकते हो यहाँ पर अलग अलग तरीके का आपको लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन करने का मिल जाता है। तो अगर आपके पास Redmi का C thirteen Redmi का C13 5G phone है तो फाइनली आप लोग यूज कर सकते हो। एंड यहाँ पर आपको कस्टमाइज करने का भी ऑप्शन मिल जाता है। लॉक स्क्रीन अपने अलग अलग तरीके का आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे, जो कि यहाँ पर अप्लाई करके दिखाता हूँ, जो कि इस तरीके से आपके अप्लाई करने का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे आपने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर अप्लाई कर दिया, आपके लॉक स्क्रीन पे कस्टमाइज हो जाता है। अब यहाँ पर मैं लॉक करके दिखाता हूँ स्क्रीन, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा लॉक स्क्रीन। जैसे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर आप हमारे फोन में देख सकते हो इस तरीके का लॉक स्क्रीन शो कर रहा होगा और लॉक स्क्रीन हमारे फोन में बेटर तरीके से नोटिफिकेशन आया तो यहाँ पर आपको इस तरीके का शो करेगा, अदरवाइज आपको यहाँ पर अलग अलग तरीके का मिल जाता है। अब दोस्तों इसके अंदर इंपॉर्टेंट सेटिंग है क्या है, जो कि आप लोग देख सकते हो आइकन्स कस्टमाइजेशन कर सकते हो इसके अंदर। एंड इसके अंदर आप लोग को पूरे तरीके से चेंज देखने को मिल जाता है, क्योंकि आप लोग देखोगे तो यहाँ पर जो नेटवर्क मैनेजमेंट था, यहाँ पर आपका नेटवर्क मैनेजमेंट थोड़ा बहुत यहाँ पर लेआउट को चेंज किया गया है, कस्टमाइज किया गया है। उसके बाद कंट्रोल सेंटर जो था हमारा, यहाँ पर पूरे तरीके से यहाँ पर चेंज किया गया है। देख सकते हो यहाँ पर पहले हमारे मी यूआई में कुछ अलग था, यहाँ पर हमारे HyperOS में कंट्रोल सेंटर बेटर तरीके से चेंज किया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको BONR 5G का नेटवर्क भी सपोर्ट करने करते हुए देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आपको Redmi के C30 5G phone में, जो कि C13 5G phone में, अब यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। इसके अंदर आपको होम से स्क्रीन पे भी आपको कस्टमाइज करने का ऑप्शन मिल जाता है। होम स्क्रीन पे एबडोर स्टाइल में मिल जाते हैं, अलग अलग तरीके का कस्टमाइजेशन मिल जाते हैं। इसके अंदर आपको अलग अलग तरीके का लेआउट मिल जाते हैं, आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे। इसके अंदर आपको वॉल्यूम चेंज करने का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे आते हो तो यहाँ पर आपको चेंज देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको पूरे तरीके से कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है Redmi के C13 5G phone में। एंड उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाता हूँ एक इंपॉर्टेंट सेटिंग। आपको अपने फोन में आना है एडिशनल सेटिंग पे। एडिशनल सेटिंग पे आने के बाद आपको यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी पे आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है लाइटिंग का। यहाँ पर आप इस वाले लाइटिंग को भी अपने फोन में इनेबल कर सकते हो और देखने में इंटरेस्टिंग लगता है। फ्लैश लाइट यहाँ पर आपका डिपर करेगा Redmi के C13 5G phone में, तो ये भी फीचर्स आपको देखने मिल जाता है। HyperOS का जो अपडेट है बेटर है, यहाँ पर वर्किंग है, फाइनली पहले से बेटर यहाँ पर वर्क कर रहा है। इसके अंदर ढेर सारे फीचर्स एंड कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाते हैं। अगर आपके पास Redmi का C13 5G phone है तो फाइनली दोस्तों आप भी ट्राई कर सकते हो एंड यहाँ पर आप लोग HyperOS का अपडेट कर सकते हो। स्टेटस बार के अंदर भी पूरे तरीके से कस्टमाइजेशन चेंज देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको बैटरी एरर आपको मिल जाते हैं, नोटिफिकेशन नोच मिल जाते हैं, नोच कस्टमाइजेशन करने का ऑप्शन मिल जाता है।
उसके बाद दोस्तों इसके अंदर आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर आपको और भी मिल जाते हैं स्मार्ट साइड बार, क्योंकि यहाँ पर स्मार्ट साइड बार को इनेबल कर सकते हो। इसके अंदर स्मार्ट साइड बार यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। नीचे आओगे फॉरवर्डिंग विंडो पे क्लिक करोगे एंड यहाँ पर जैसे क्लिक करोगे फॉरवर्डिंग विंडो पे, यहाँ पर आपको स्मार्ट साइड बार शो करेगा। अब इस वाले ऑप्शन को आप यहाँ से ऑफ होगा तो आपको यहाँ पर इनेबल कर लेना है। इनेबल करने के बाद आपके फोन में स्मार्ट साइड बार यहाँ पर शो कर देगा। इसके अंदर आप लोग अलग अलग तरीके का ऐप्स वगैरह यूज कर पाओगे, अलग अलग तरीके का विंडोज यहाँ पर क्रिएट कर पाओगे। इस वाले ऐप को यहाँ पर ले जाकर रख सकते हो, फिर उसके बाद दूसरे ऐप को आप यहाँ पर विंडोज में क्रिएट कर पाओगे। तो ये चीज आप लोग को देखने को मिल जाएगा यहाँ पर Redmi के C13 5G phone में। और HyperOS देखने में बेस्ट एंड मैंने खुद यूज किया है। HyperOS में नहीं प्रॉब्लम है, नहीं दिक्कत है, यहाँ पर परफॉर्मेंस बेटर मिल जाती है एंड फोन वर्किंग बेटर करता है। तो यहाँ पर HyperOS के अंदर आइकन्स वगैरह भी आपको पूरे तरीके से चेंजेस देखने मिल जाता है, कस्टमाइज आप लोग कर पाओगे यहाँ पर Redmi के C13 5G phone में। फाइनली दोस्तों अगर आप लोग को अभी तक HyperOS का अपडेट नहीं मिला तो फाइनली आप लोग वेट कर सकते हो एंड अगर आपको मिल चुका है तो फाइनली कमेंट करके हमें बता सकते हो। फाइनली आप लोग को अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के एंड प्रेस कर लेना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, बाय दोस्तों।